गर्मी के मौसम के वास्ते एक बेहतरीन रेसिपी शेयर कर रही हूँ आज। दही खाना, दही चावल या हमें कन्नड़ा में ಮೊಸರನ್ನ भी बोलती। क्या का तो एक कप के राइस के वास्ते, पाव किलो के चावल के वास्ते पका ले को क्या करना, उसमें one is to three ratio में दही डालना। ये फुल फैट योगर्ट ये पौना किलो है। अब ये दाल दाल को एक दो टी टेबल स्पून के होता शक्कर और एक टीस्पून के होता नमक। पहले जो हमें राइस पका ले को ही उसमें ऑलरेडी नमक की क्वांटिटी रहती है, तो उसके वास्ते एक टीस्पून बराबर रहता है इतने राइस के वास्ते। और अब नेक्स्ट क्या का तो इसमें तुम्हें जो मर्ज़ी है डाल सकती हैं, लेकिन ज़्यादातर क्या का तो ये जो अंगूर ही और अनारदाना और ज़रा कोथिमीर, ये पूरे आधे आधे कप्स लेको हूँ मैं। हाफ कप का तो 250 एम एल, अगर एक कप का तो 125 का आधा कप होता, तो वो क्वांटिटी के हिसाब से अनारदाना आधा कप, अंगूर आधा कप और एक ज़री कोथिमीर। चाहे तो काली मिर्ची और हरी मिर्ची डाल सकती हैं, लेकिन अगर बच्चों को दे रही तो उसे अवॉइड करो। अब नेक्स्ट क्या करते तो तड़के के वास्ते इसे बघारे तो बहुत अच्छा रहता है। अब इसमें तेल में मैं ऑलरेडी पहले राया और ये दाल को हूँ, क्या वो माश की दाल, वो दाल को अच्छा वो फ्राई होने के बाद एक ज़रा काजू, फली के दाने और लाल मिर्ची, ये भी ज़रा रोस्ट होने के बाद क्या करना, ये जो करी पत्ता है वो डालना। ये तो दाल को पूरा इसका ऑलमोस्ट गोल्डन ब्राउन कलर होने के बाद क्या करना, दही चावल जो हमें पहले मिक्स कर को रहती फ्रूट्स के साथ, उसके ऊपर ये दाल को दोबारा अच्छी तरह मिक्स कर लेना। अगर तुम ना बहुत ज़्यादा थिक दिख रहा दही चावल तो तुम्हें और ज़रा दही मिला ले सकती, लेकिन अवॉइड करो कि ज़्यादा पानी की क्वांटिटी नहीं रहना उसमें। कितना क्रीमी रहता उतना टेस्ट अच्छा देता है। ज़्यादातर गर्मी के दिनों में प्रेफर करती हैं साउथ karnataka की तरफ। ऑलमोस्ट ऑल ओवर इंडिया खाती, बहुत सारे स्टेट्स में बना को खाती, तरीक़े अलग अलग रहती बनाने के, लेकिन हमें जैसा घर में बनाती वो मैं आज शेयर कर को हूँ। ज़रूर एक मरतबा ट्राई कर को देखो, पसंद आए तो सब्सक्राइब और फॉलो करो। यूट्यूब का लिंक बायो में है।